सभी को नमस्कार। YouTube के मेरे इस चैनल पर महाभारत के संबंध में अनेक वक्तव्य हैं। उनमें मैंने एक बात बार बार दोहराई है कि महाभारत शांत रस का महाकाव्य है। शांत रस इसमें अंगी अंगी या प्रधान रस है। और जो अन्य रस महाभारत में शांत रस के साथ चलते हैं, उनमें करुण रस शांत रस के पश्चात और फिर वीर और रौद्र रस आते हैं। जितना महाभारत मैंने पढ़ा उसके आधार पर मेरी यह धारणा है कि शांत रस के पश्चात करुणा की अमंद मंदाकिनी शांत के महासागर में जाकर के मिलती है और अंतर्निहित धारा के रूप में आद्यंत महाभारत में वह बनी रहती है। वीर और रौद्र रस आते हैं, पर अठारह पर्वों में कितने पर्व हैं जो केवल वीर और रौद्र रस का ही उद्रेक जिनमें होता है? सात पर्व हैं। शेष ग्यारह पर्वों में तो अधिकांश शांत के साथ करुण रस की ही धारा चलती है और जितने युद्ध संबंधी जितने पर्व हैं, भीष्म पर्व से आरंभ होकर के और स्त्री पर्व तक, उन सब में भी शांत अंगी के रूप में बना हुआ है और वीर और रौद्र यदि आते हैं तो अंग के रूप में ही आते हैं। पूरे महाभारत का अंतस्वर को समझते, पूरे महाभारत के अंतस्वर को समझते हुए मुझे ऐसा मानना उचित लगता है। और महाभारत में शांत रस की प्रतिष्ठा युधिष्ठिर के चरित्र के कारण भी हुई है और करुण रस की जो अंतर्धारा उसमें निरंतर बनी रही है, वह भी युधिष्ठिर के कारण। दो पात्र महाभारत में ऐसे हैं जिनके कारण करुण का भाव, करुणा का भाव महाभारत में बार बार उद्रिक्त होता है, व्यक्त होता है। युधिष्ठिर और भीम। यह थोड़ा सा अविश्वसनीय लग सकता है कि भीम के संबंध में मेरी मान्यता है कि वे परम कारुणिक हैं। उस पर मैं कभी बाद में कहूँगा। यहाँ मैं महाभारत में एक अत्यंत ही करुणाजनक प्रसंग है और वह पर्यावरण के प्रश्नों से जुड़ता है, उसकी मैं चर्चा करूँगा। युधिष्ठिर अत्यंत ही संवेदनशील व्यक्ति हैं और कारुणिक भी बहुत हैं। अपनी संवेदना और कारुण्य के कारण रात में जब द्वैत वन में पांडव अपने सारे अनुयायियों के साथ रह रहे हैं, वे एक स्वप्न देखते हैं। यह प्रसंग आता है आरण्यक पर्व में।
और आरण्यक पर्व में अध्याय 240 अध्याय 244 को मृग स्वप्न भय पर्व कहा गया है, पूना के समीक्षित पाठ संस्करण में। छोटा सा अध्याय है। यह प्रसंग आता है कि पांडव द्वैतवन में रह रहे हैं, दुर्योधन ने कुचेष्टा की, उनका अपमान करने की, उस, उसको उल्टे अपमानजनक स्थिति में लौटना पड़ा और पांडवों ने, भीम और अर्जुन ने उसको किसी तरह गंधर्वों के पास से छुड़ाया। उसके बाद पांडव सुखी होकर के सुख से वहाँ रह रहे थे द्वैतवन में। अनेक ऋषि आते रहते थे, अनेक ब्राह्मण उनके साथ थे, बड़ा समूह युधिष्ठिर के साथ चला था। युधिष्ठिर की लोकप्रियता ऐसी थी तो केवल पांडव और द्रौपदी और युधिष्ठिर ही वन में रहे हों वनवास के समय, ऐसा नहीं है। उनके साथ बड़ा समूह था। उसका भरण पोषण करने का दायित्व भी युधिष्ठिर का ही था, वो नेता है इस पूरे समूह के। तो एक रात जब युधिष्ठिर सो रहे थे, उन्होंने रात में स्वप्न देखा। उस स्वप्न में दो सौ चौवालीसवां अध्याय है, उसके दूसरे श्लोक में यह कहा गया है, तथा शयानम कौन्तेयम रात्रौ द्वैत वने मृगाः स्वप्नान्ते दर्शयामासुर बाष्पकंठा युधिष्ठिरम। स्वप्न के भीतर द्वैतवन के मृग आंसुओं से भरे हुए, आंसुओं से भर्राए गले के, गले वाले वे मृग युधिष्ठिर ने देखा कि उनके सामने खड़े हो गए हैं। द्वैतवन के कुछ मृग हरिण कांप रहे थे भय से, वो हाथ जोड़े हुए थे। स्वप्न में यह संभव है कि मृग हाथ जोड़ रहे हैं, यथार्थ जगत में तो संभव नहीं होगा। भय से कांप रहे थे। तान ब्रवीत स राजेंद्रो वेपमानान कृतांजलिन ब्रूत यद्वक्तु कामास्थ के भवन्तः किमिष्यते। राजेंद्र युधिष्ठिर ने उनसे कहा, जो कांप रहे थे, हाथ जोड़े हुए थे मृग हरिण द्वैतवन के, कि आप लोग जो कहना चाहते हैं कहिए, आप लोग कौन हैं और क्या चाहते हैं। हरिण का वेश धारण करके अन्य कुछ, अन्य कोई प्राणी आ गए हैं या हरिण आप लोग हैं? ऐसा युधिष्ठिर ने जो प्रश्न किया, एवं मुक्ता पांडवेन कौन्तेयेन यशस्विना प्रत्यब्रुवन् मृगास्तत्र हत शेषा युधिष्ठिरम। जब पांडव कौन्तेय कुंती पुत्र यशस्वी युधिष्ठिर ने उनसे ऐसा पूछा कि कौन आप लोग हैं और क्या चाहते हैं, मृगों ने जवाब दिया, हत शेषाह, ये विशेषण मृगों के लिए दिया है। चौथे श्लोक में, इस अध्याय में, दो सौ चौवालीसवें अध्याय में, आरण्यक पर्व में, जो मारे जाने से बच गए थे उन मृगों ने कहा।
वयम मृगा द्वैतवने हतशिष्टाः स्म भारत। हे भारत, हे भरतवंशी राजन युधिष्ठिर, हम द्वैतवन के मारे जाने से बचे हुए हरिण हैं, मृग हैं। नोत सीदेम महाराज क्रेताम वास पर्यय। हे महाराज, अब और हमारा विनाश न हो, आप अपनी बस्ती बदल लीजिए, वास, निवास, डेरा, आप अपना डेरा बदल लीजिए। आप यहाँ हैं तो हम मारे जा रहे हैं। मारे जाने से बचे हुए जो हम लोग कुछ हैं, वे आपके पास यह गुहार लगाने के लिए आए हुए हैं। आगे कहते हैं मृग, भवंतो भ्रातरः शूराः सर्वम सर्व एवास्त्र कोविदाः। आप सबके सब पाँचों भाई शूरवीर हैं, अस्त्र चलाने में निपुण हैं। कुलान्यल्पावशिष्टानि कृतवंतो वनौकसाम। जंगली प्राणियों के कुलों को बहुत थोड़े से आपने छोड़ा है शेष। नित्य जो मारे जा रहे हैं आपके आहार के लिए, आप लोगों के आहार के लिए मृग हम लोगों में से बहुत थोड़े बचे हैं। केवल पाँच ही पांडव खाएँगे हरिण मांस या अन्य प्राणियों का मांस, तब भी इतना विनाश नहीं होगा। लेकिन युधिष्ठिर के साथ तो सहस्रों लोग हैं, ऐसा बताया गया है। बड़ा समूह उनके साथ है और सभी के आहार की व्यवस्था वहाँ करना है। वन में अनाज उतना मिल नहीं सकता है, इसलिए शाकाहार की व्यवस्था हो नहीं सकती है। इसलिए सभी के लिए आहार जो पांडव जुटा सकते हैं वह जुटाया जाता है, उसमें वन्य प्राणियों का वध होता है। तो हरिण गुहार करते हैं कि बहुत थोड़े से हमारे कुल के लोग अब बचे, जंतु हमारे कुल के बचे जितने वन्य प्राणी हम लोग हैं। ये बड़ी करुण वाणी है कि बीज भूता वयम केचिदवशिष्टा महामते। हे महामती राजन युधिष्ठिर, कुछ बीज भूत हम बचे रह गए हैं। हम लोग बचे रहेंगे तो हमारा वंश फिर और आगे बढ़ेगा, तो हम लोग बीज बनकर के बचे रहना चाहते हैं। बीजों को अवश्य बचाना चाहिए। सारे किसान भी बीज बचा करके रखते हैं। बीज ही यदि नहीं रहेंगे तो फिर बोएँगे क्या और फिर और खेती कैसे होगी? तो ये बीजभूत हम बचे, बाकी सब फ़सलें मृगों की जो लहलहा रही थी द्वैतवन में वे काट ली गई। विवर्धे मही राजेंद्र प्रसादात्य युधिष्ठिर। हे राजेंद्र युधिष्ठिर, आपकी कृपा हो जाए तो अब फिर से हम लोग लहलहाएँ, फिर से बढ़ें। हमको भी यदि आप नष्ट कर देंगे तो मृगवंश नष्ट हो जाएगा। तान वेपमानान वित्रस्तान बीज मात्रावशेषितान मृगान दृष्ट्वा सुदुखार्तो धर्मराजो युधिष्ठिर।
कांपते हुए, भयार्त, भय से त्रस्त, बीज मात्र बचे हुए उन मृगों को देखकर दुख से आकुल होकर के धर्मराज युधिष्ठिर ने उनसे कहा कि अब ऐसा ही होगा। तांस तथेत्यब्रवीद राजा, सर्वभूत हिते रतः, सभी प्राणियों के हित में रत रहने वाले राजा ने उनसे कहा कि बिल्कुल ऐसा ही होगा। तथ्यम भ्रमंतो तथ्यम भवंतो ब्रुवते करिष्यामि च तत् तथा। आप लोगों ने जो कहा एकदम तथ्य है। हमने ही पहले ध्यान नहीं दिया कि हम लोग क्या कर रहे हैं। हमारे जो संगी साथी हैं, हमारे साथ जो ऋषि हैं, ब्राह्मण हैं और जो समूह हमारे साथ है, उसके आहार की व्यवस्था करने की चिंता में हमने <clears throat> यह ध्यान नहीं दिया कि हमने कितना विनाश किया आप लोगों का। अब हम यही करेंगे जो आप कह रहे हैं। यह स्वप्न उन्होंने देखा। इत्येवं प्रतिबुद्ध स रात्र्यन्ते राजसत्तम। रात जब बीत रही थी तब उन्होंने यह स्वप्न देखा और नींद उनकी टूट गई। जैसे ही ऐसा वो कह रहे थे कि अब ऐसा ही होगा, उसी समय उनकी नींद टूटी। देखा कि कुछ नहीं है, कोई नहीं है, सपना था। ऐसा स्वप्न उन्होंने देखा जैसा लगा कि बिल्कुल यथार्थ है और वो बातचीत कर रहे हैं। जैसे ही वो जागे, चारों भाई उनकी वंदना करने के लिए आए। अब्रवीत सैतान रात्रिन दयापन्नो मृगान प्रति, मृगों के प्रति दया से भर कर के, और युधिष्ठिर ने फिर उनसे कहा, उक्तो रात्रौ मृगै रश्मि स्वप्नान्ते हत शेषिते। स्वप्न के अंत में बचे हुए मृगों ने स्वप्न में आकर के जब स्वप्न समाप्त हो रहा था उस समय मुझसे यह कहा, तनु भूतास्म भद्रम ते, बहुत थोड़े से हम लोग बचे हैं, आपका कल्याण हो, दया न क्रियताम इति, हमारे ऊपर दया कीजिए। भाइयों ने कहा कि यह तो बहुत ही ठीक आप कह रहे हैं। ते सत्यमाहु कर्तव्या दयास्माभिर्वनौकसाम षाष्ठ मासम ही नो वर्षम यदेनान उपयुंजमहे। ये मृग ठीक कह रहे हैं जो स्वप्न में आपके आए थे, आर्त पुकार जिन्होंने की, और हमको दया करनी चाहिए वन के प्राणियों पर। एक वर्ष आठ महीना हमने यहाँ द्वैतवन में बिताया और इतने समय से निरंतर हम यद एनान उपयुंजमहे, इनका उपयोग हम कर रहे हैं, इनकी मृगया करके हम अपने भोजन में इनका उपयोग कर रहे हैं। इतना समय बीत गया।
अन्यत्र हमको जाना चाहिए, ऐसा सभी भाइयों ने एक स्वर से कहा। पुनर्बहुमृगम रम्यम काम्यकम काननोत्तरम, काननोत्तमम। पास ही में का, काम्यक वन है, उसमें बड़ी संख्या में मृग हैं और रम्य वह मृग है, रम्य वह वन है, काननोत्तम वह है। मरुभूमि शिरः ख्यातम तृणबिंदु सरह प्रति, तृणबिंदु जो सरोवर है उसकी ओर मरुभूमि के एक छोर पर वह काम्यक वन है। तत्रेमा वसति शिष्टा विहरंतो रमे मही। शेष जो हमारा निवास की अवधि, हमारे निवास की अवधि है, वहाँ विहार करते हुए, आनंद करते हुए हम वहाँ रमेंगे, आनंद से वहाँ रहेंगे। यह सब पांडवों ने द्रौपदी सहित निर्णय किया। ततस्ते पांडवा शीघ्रम प्रययुर्धर्म कोविदा ब्राह्मण सहिता राजन ये तत्र सहोषिता। तब वे पांडव, धर्म को जानने वाले सारे पांडव ब्राह्मणों के साथ में जो उनके साथ रहते थे, उनके साथ चल दिए और अपनी सारे समूह के साथ में जो नौकर चाकर दास दासियाँ भी थे, इंद्रसेन आदि सारथी और जो कुछ नौकर चाकर थे, वे भी साथ चले। ते यात्वानुसृतैर्मार्गम मार्गे स्वप्न ही स्वन्न ही शुचि शुचि जलान्वित। इस प्रकार से उस मार्ग पर वे चले जहाँ बीच बीच में खेत थे, अन्न थे और पानी था, वहाँ पर सरोवर आदि थे। पहुँच गए काम्यक वन में। पुण्य वह वन था, अनेक तपस्वी उसमें रहते थे और कुरुवंश के वो पांडव लोग विप्रर्षियों के साथ में, अनेक ब्राह्मणों के साथ में उस वन में निवास करने लगे। यह प्रसंग दो सौ अध्याय में, अरण्य पर्व में समीक्षित पाठ में आता है। महापंडित वासुदेव शरण अग्रवाल ने भी इस प्रसंग की चर्चा भारत सावित्री जो उनका ग्रंथ है महाभारत संबंधी, उसमें संक्षेप में की है। उन्होंने इस रूप में इसका विवेचन नहीं किया है, पर मैं समझता हूँ कि यह महाभारत का एक संदेश है कि वनों की रक्षा, वनों की रक्षा कैसे होगी जब वन्य प्राणियों की भी रक्षा होगी। ये संदेश महाभारत में बार बार आता है। और भी कई प्रसंग ऐसे हैं। और कृष्ण जो संदेश देते हैं धृतराष्ट्र को कि पांडव व्याघ्र हैं और धृतराष्ट्र के पुत्र वन हैं। बाघ, टाइगर बचेगा तो जंगल बचेंगे, इसलिए दोनों साथ साथ रहो, ये कृष्ण संदेश देते हैं। इसके भीतर भी अंतर्निहित संदेश है कि जैसे बाघ वन को बचाए रखता है और वन बाघ को बचाते हैं। वन है तो बाघ है, बाघ है तो वन, नहीं तो बाघ भी नष्ट होगा, वन भी नष्ट हो रहे हैं, जो कि इस समय हो रहा है।
कि बाघ, जंगली जानवर फिर चले आते हैं बस्तियों में, उनके लिए संकट अस्तित्व का हो गया, क्योंकि जंगल में जगह उनके लिए नहीं बची है। महाभारत कई प्रसंगों में यह संदेश इस प्रकार का देता है। एक अन्य जो प्रसंग है महाभारत में इस प्रकार का, वह खांडव दाह का प्रसंग है। उस पर विस्तार से अन्यत्र अन्य कभी चर्चा मैं करूँगा, पर खांडव दाह का जो प्रसंग है उसको पढ़ते हुए आपाततः तो जो वन्य प्राणियों का विनाश हो रहा है, उसमें जो करुणा का भाव है और उनको बचाने के लिए जो पुकार है, वह सुनाई पड़ती है खांडव दाह के इस प्रसंग में। महाभारत के आदि पर्व में यह प्रसंग आता है और सुभद्राहरण का प्रसंग इसके पहले आया है। सुभद्रा सुभद्राहरण के पश्चात कृष्ण और बलराम आते हैं इंद्रप्रस्थ, अर्जुन सुभद्रा को लेकर के आते हैं, सब सुख से रह रहे हैं, बड़ा आनंद है, विहार करते हैं, यमुना में विहार करने जाते हैं, बड़ा ही सुंदर वर्णन है। और यमुना में विहार के पश्चात निश्चिंत होकर के बैठे हैं, चर्चा कर रहे हैं, गपशप हो रही है। उसी समय एक ब्राह्मण आता है और वह कहता है कि मैं कई दिनों से भूखा हूँ, मेरी क्षुधा को तृप्त कीजिए। यह आदि पर्व में पूना संस्करण में अध्याय 216 तक यह प्रसंग है। फिर अर्जुन पूछते हैं कि कैसे आपको तृप्त करेंगे, तो वे बताते हैं ब्राह्मण देवता कि मैं वास्तव में अग्निदेव हूँ और मेरी क्षुधा जब तब तृप्त होगी जब खांडव वन में दाह होगा, उसमें अच्छी आग लगेगी, मैं काष्ठों को निगल जाऊँ, उससे मेरी क्षुधा तृप्त होगी। तब अर्जुन कृष्ण के सारथ्य में, कृष्ण और अर्जुन दोनों जाते हैं, दोनों महायुद्ध करते हैं, बड़ा भीषण संग्राम भी। ये जो खांडव दाह का प्रसंग है, अध्याय 216 के पश्चात 216 से आरंभ होता है और इसमें वन में भागते हुए जीव जंतुओं का जो दारुण चित्र है और किस प्रकार से पूरा वन जल जलता है, उसमें कितनी क्षति होती है। तब ये दो पक्षों का संग्राम उसमें होता है। एक तरफ इंद्र हैं जो वर्षा के देवता हैं, वो वर्षा करके और दावानल को बुझाना चाहते हैं। एक तरफ अग्नि है जो दावानल से पुष्ट होता चला जा रहा है और कृष्ण और अर्जुन हैं जो दावानल को भड़का रहे हैं, अपने अर्जुन अपने दिव्यास्त्र चला रहे हैं। इंद्र की मेघ धाराएँ विफल हो जाती हैं, एक के बाद एक इस प्रकार के शस्त्र अर्जुन छोड़ते चले जाते हैं कि मेघ की धाराएँ विफल हो जाती हैं। तो इस प्रसंग में जो वर्णन है वन्य प्राणियों के, उनमें भी यही आकुल पुकार है कि।
जो वन का दाह है, बस्तियों के विस्तार के लिए वन का दाह किया जाता है। इंद्रप्रस्थ नगर के विस्तार के लिए भी आवश्यकता थी पांडवों को। बढ़ता जा रहा था इनका जो साम्राज्य है तो खांडव दाह किया गया और उसमें अभिप्राय आया कि अग्नि की इच्छा है कि उसे तृप्त किया जाए। पर नगरों के विस्तार से, नगरों के विस्तार के लिए पहले वन जलाए जाते थे और जब तक वन इतने संख्या में है कि उससे असंतुलित नहीं हो रहा है पर्यावरण, तब तक तो ठीक था। जब तक वन्य पशु इतनी अधिक संख्या में है कि मनुष्यों की संख्या उनके सामने बहुत नगण्य सी है, तब तक तो आखेट करके वन्य पशुओं का भक्षण करना और उनका संहार करना उचित हो सकता था। जब ये स्थिति उलटने लगे कि वन के प्राणी कम होने लगे और वन कम होने लगे, तब मनुष्य को सोचना चाहिए कि असंतुलन हमारे आचरण के कारण हो रहा है। तो ये जो दाह का वर्णन है, खांडव दाह का, उसमें भी यही संदेश हम देखते हैं। अध्याय 217 में चौथे श्लोक में कहते हैं, खांडवे दह्यमाने तु भूतान्यथ सहस्रशः उत्पेतुर्भैरवान नादान विनदंतो दिशो दश। खांडव वन पूरा सब ओर से जल उठा, बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा था। वहाँ के प्राणियों को हजारों हजारों प्राणी भागे, चीखते हुए, भयावह चीत्कार करते हुए दसों दिशाओं में भागे, जिसको जहाँ दिखाई पड़ा वहाँ भाग रहे थे। दग्धैक देशा बहवो निष्टप्ताश्च तथा परे। कुछ के शरीर के कुछ हिस्से जले, कुछ झुलस गए। स्फुटिताक्षा विशीर्णाश्च विप्लुताश्च विचेतसः। कुछ की आँखें जलने से फट गईं, कुछ के देह विशीर्ण हो गए, चूर चूर से हो गए, और कुछ जल कर के राख जैसे हो गए, कुछ मूर्छित हो गए। कुछ पशुओं के, प्राणियों के परिवार सपरिवार थे प्राणी, अनेक प्राणी उनमें पारिवारिक जीवन होता है, माता पिता संतानें साथ रहते हैं। कुछ में मादाएँ अपने बच्चों के साथ कुछ समय रहती हैं। तो समालिंग सुतान अन्य पितृ पितरीन मातृन तथा परे त्यक्तुम न शेकु स्नेह न तथैव निधनम गता। कुछ पिताओं ने अपने अपने संतानों को आलिंगन में बाँध लिया, कुछ संतानों ने अपने माता पिता को पकड़ लिया, आलिंगन में बाँध लिया। स्नेह के कारण वे छोड़ करके नहीं भाग रहे थे और वहीं जल कर के मर गए। ये नहीं भाग पा रहे हैं तो हम भी नहीं भागेंगे।
कुछ लोग चक्कर खा करके गिरे, विकृत उनका स्वरूप हो गया, सहस्रों प्राणी इस तरह से भागे, सातवें श्लोक में कहा गया है। पक्षियों के पंख जल गए, तड़पते हुए धरती पर वे लौट रहे थे। दग्ध पक्षाक्षि चरणा विचेष्टंतो महीतले, तत्र तत्रस्म दृश्यन्ते विनश्यन्तः शरीरिणः। जहां तहां तड़पते हुए देखे जा सकते थे। इतनी आबा, इतनी आग लगी है कि जितने पोखरों में जल थे, पानी था जहां जहां, वो उबलता हुआ लग रहा था और उसमें उबल रहे थे कछुए और मत्स्य, ये कहा गया है। तो ये जो पर्यावरण का विनाश होता है उससे कितनी विनष्टि, कितनी क्षति होती है। गत गत सत्वास्म दृश्यन्ते कूर्म मत्स्या सहस्रश जलस्थानेषु सर्वेषु क्वाथ्यमानेषु भारत। ऐसी तीव्र आग है कि जितने जलस्थान है, नदियां पोखर आदि हैं, उनमें पानी जैसे उबलने लगा। यह दावानल का बहुत भीषण वर्णन है, बीभत्स भी इसमें है। बीभत्स रस शांत रस की ओर ले जाता है, यह भी काव्यशास्त्र का सिद्धांत है। तो सारा जो बीभत्स है इसके पीछे करुणा की आकुल पुकार है और अंततः शांत में परिणति, इस प्रसंग की भी शांत में ही परिणति होती है। तो केवल युद्ध हुआ, इंद्र से तो भयंकर युद्ध हुआ ही इसमें, कृष्ण ने भी युद्ध किया। यहाँ कृष्ण केवल सारथ्य नहीं कर रहे हैं, वो भी अपना चक्र चलाने के लिए तैयार हो जाते हैं। और जो वन्य जातियां हैं वे मनुष्य भागते हैं, जो आदिम जनजातियां वहां रह रही हैं वे भागते हैं, उनमें से कई मर जाते हैं, बड़ा संहार होता है। इस प्रकार का यह दारुण प्रसंग है। उसमें बचे रह बचे रह जाते हैं दो विशेष रूप से। कुछ बचे थे उनकी चर्चा आती है और वो क्यों बचे रह गए उसका कारण बताया गया है। पर अनेक मनुष्यों का भी नरसंहार भी भयावह हुआ। ये जो दावानल लगाया गया, क्योंकि सहज रूप में लगी हुई आग नहीं थी, क्योंकि ये तो चारों ओर से वन को घेर करके आग लगाई गई, मनुष्यों के द्वारा लगाई गई आग थी। इससे जो अपार क्षति हुई है, अंत में यह शांति का संदेश है कि इंद्र संधि करते हैं, कृष्ण और अर्जुन तैयार होते हैं समझौते के लिए, अग्नि देवता भी लौट जाते हैं। तो ये शांत रस में पर्यवसान तो इस प्रसंग का होता है, लेकिन संतुलन बनाए रखा जाए, यह संदेश यहाँ भी उसी प्रकार से बना हुआ है इन शब्दों के साथ। और भी मैं यह कहना चाहता हूं कि प्रसंग महाभारत में हैं जो।
इस जगत में एक ही तत्व है, एक ही चैतन्य है और वो बना रहेगा संतुलन तो उससे हम एकाकार बने रहेंगे। यह जो संदेश है महाभारत का, इसको ऐसे प्रसंग प्रतिफलित करते हैं। कोई यह कह सकता है कि आप तथा कथित आधुनिक बोध को ज़बरदस्ती आरोपित कर रहे हैं। ऐसा कहने वाले तो कहेंगे, लेकिन उससे अंतस्वर ही यही है। व्यास का संदेश ही यही उसमें से निकल रहा है। आप उसको अनदेखा करके अपने इंटरप्रिटेशंस करते रहिए, वो अपनी जगह पर होंगे, पर सीधे जो स्वर निकल रहा है वह तो यही है। इन शब्दों के साथ आज का यह वक्तव्य मैं समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।